CorelDRAW के पिछले वीडियो में हमने सीखा था CorelDRAW में एप्पल का लोगो बनाना, कि एप्पल का लोगो कैसे बनाते हैं। और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे CorelDRAW में candle design करना, कि CorelDRAW में कैंडल कैसे डिजाइन करते हैं बिल्कुल बेसिक से। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं और सीखते हैं CorelDRAW में candle design करना। तो यहाँ पर हम CorelDRAW को ओपन कर लेते हैं। CorelDRAW को हमने ओपन कर लिया है और candle design करने के लिए सबसे पहले हमको यहाँ पे आना है टूल्स बार में और एक टूल दिया हुआ है रेक्टेंगल टूल। इसकी शॉर्टकट एफ सिक्स होती है, हम एफ सिक्स प्रेस करें तो भी हमारा रेक्टेंगल टूल सेलेक्ट हो जाएगा, या फिर हम रेक्टेंगल टूल पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक रेक्टेंगल हमको ऐसा डिजाइन कर लेना है कुछ इस तरीके से। तो हमने यहाँ पे एक रेक्टेंगल डिजाइन कर लिया है और यहाँ से हम ले लेंगे पिक टूल। पिक टूल लिया, इसको इस साइड में रख लेते हैं। अब इस कैंडल में हमें कलर फिल करना है। यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है interactive fill tool. Interactive fill tool पे क्लिक करेंगे और यहाँ से एक बिल्कुल सीधी लाइन हमको खींच लेनी है, क्योंकि इस कैंडल में हम डबल कलर फिल करने वाले हैं। यहाँ पे हमने इस तरीके की एक लाइन खींची इंटरेक्टिव फिल टूल से। अब हमको ब्लैक वाले कलर को सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे जो कलर है इसमें ढेर सारे, फिर यहाँ पे जो कलर है इस कलर से हमको इस वाले ब्लैक कलर में फिल करना है। तो इसमें से आप जिस भी कलर को फिल करना चाहो उस कलर को फिल कर सकते हो। जैसे हम इस कलर को फिल करना चाहते हैं, यहाँ पे इस वाले कलर को ले लेंगे। अगर हम नीचे वाले कलर पे क्लिक करेंगे और नीचे हम जिस भी कलर को फिल करना चाहें उस कलर को यहाँ से फिल कर सकते हैं। तो हमने लाइट येलो लिया और ऊपर हमने ग्रीन कलर लिया। तो इन दोनों कलर को हमने यहाँ पे फिल कर लिया है। आप जिस भी कलर को फिल करना चाहो अपने हिसाब से उस कलर को फिल कर सकते हो। फिर हम यहाँ से ले लेंगे पिक टूल। पिक टूल लेने के बाद यहाँ पे एक टूल दिया है इलिप्स टूल। हम इलिप्स टूल लेंगे, लेकिन अभी यहाँ पे जूम टूल जो है जूम टूल को ले लेंगे और इतने एरिया को हमें जूम कर लेना है कि ताकि जो हमारा ऑब्जेक्ट है थोड़ा क्लियर दिखाई दे। तो यहाँ पे हम लेंगे इलिप्स टूल और इस इलिप्स टूल को ऐसे हमें ड्रैग कर लेना है बिल्कुल यहाँ तक। फिर हम पिक टूल लेंगे और इस टू इस वाले सर्कल को हम उठा के कुछ यहाँ पे रखेंगे, ऐसे बिल्कुल बराबर होना चाहिए, ध्यान रखें। इस तरीके से हमें यहाँ पे रख लेना है और इसमें हम जो भी कलर फिल करना चाहें यहाँ से कलर फिल कर सकते हैं। ऑरेंज कलर इसमें हमने फिल किया और इसी की एक हमको डुप्लीकेट चाहिए तो हम कीबोर्ड में प्लस बटन प्रेस कर देंगे, इसी की एक डुप्लीकेट आ जाएगी और इसकी हमें आउटलाइन यहाँ से हटा देनी है और इसका जो कलर हमको रखना है हल्का रेड कलर कर देना है कुछ इस तरीके से। फिर हम आएंगे बिट मैप्स में। अब हम इस वाले रेड कलर को ब्लर करना चाहते हैं तो आएंगे बिट मैप्स में और यहाँ पे एक ऑप्शन दिया है कन्वर्ट टू बिट मैप का। कन्वर्ट टू बिट मैप पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हमको ओके कर देना है।
फिर हम बिट मैप्स में आएंगे, ब्लर में आएंगे और एक ऑप्शन नीचे दिया है गॉसियन ब्लर का, गॉसियन ब्लर पे क्लिक कर देंगे। अब यहाँ से इस कलर को हम जितना ब्लर करना चाहें यहाँ से ब्लर कर सकते हैं। कुछ इस तरीके से आप अपने हिसाब से ब्लर करना। कलर हम इतना ब्लर कर लेंगे और यहाँ से ओके कर देंगे, वो कलर इसमें अप्लाई हो जाएगा। अब हम अपने इस ऑब्जेक्ट को ओरिजिनल साइज में लाना चाहते हैं तो कीबोर्ड से शिफ्ट या फोर बटन प्रेस करेंगे, हमारा जो साइज था बिल्कुल फिट हो जाएगा। फिर जूम टूल लेंगे और नीचे जो एरिया है नीचे वाले एरिया को हमें सेलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ से हम लेंगे इलिप्स टूल। इलिप्स टूल लिया और इस तरीके से हमें एक और सर्कल यहाँ पे ड्रा कर लेना है, कुछ ऐसे सर्कल हमको यहाँ पे ड्रा कर लेना है। फिर हम पिक टूल लेंगे और इस वाली डिज़ाइन को कुछ यहाँ पे हम फिल कर लेते हैं। इस तरीके से हमने फिल कर लिया और फिर हमको यहाँ पे लेना है interactive fill tool. Interactive fill tool पे क्लिक करेंगे और इसमें हमें कुछ कलर ऐसा फिल कर देना है। ब्लैक वाले एरिया को हमें सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे नीचे आएंगे कलर्स में, इसमें हम इस वाले कलर को फिल करेंगे और यहाँ पे हमको लाइट येलो फिल कर लेना है। फिर यहाँ से हम अपने कलर को मिक्स कर लेंगे, जितना हमको परफेक्ट कलर लगे उस वाले कलर को यहाँ पे हमको एडजस्ट करना है। तो हमने यहाँ पे इस वाले कलर को मिक्स किया और यहाँ से हम ले लेंगे पिक टूल और हम शिफ्ट के साथ ये फोर बटन प्रेस करेंगे। शिफ्ट के साथ या फोर बटन प्रेस किया, हमारा जो ऑब्जेक्ट है कुछ इस तरीके से हो जाएगा। यहाँ पर हमने इतनी डिज़ाइन तैयार कर ली। फिर हमको आना है फ्री हैंड टूल में। फ्री हैंड टूल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक बार क्लिक करके एक सीधी लाइन हमको खींचनी है। कंट्रोल बटन प्रेस कर लेंगे और इस तरीके से एक सीधी लाइन हम खींच लेंगे। फिर हमको यहाँ पे ले लेना है शेप टूल। शेप टूल लेंगे और मिडिल में हमको क्लिक करना है। एक बार यहाँ से एक पॉइंट देना है तो मिडिल में हम यहाँ से क्लिक कर देंगे, पॉइंट आ जाएगा। फिर ऊपर एक पॉइंट दिया है कन्वर्ट टू कर्व का, कन्वर्ट टू कर्व पे हम क्लिक कर देंगे और यहाँ से कुछ इसकी डिज़ाइन जो है ऐसे हमें बना लेनी है इस ऑब्जेक्ट की। यहाँ पे इस तरीके से हम डिज़ाइन हम बना लेंगे। फिर यहाँ पे एक टूल दिया है क्लोज कर्व का, क्लोज कर्व पे हमें क्लिक कर देना है, एक लाइन आ जाएगी और इस लाइन में भी हमको यहाँ पे क्लिक कर लेना है और कन्वर्ट टू कर्व में जाके और इसको थोड़ा हमें कुछ ऐसे डिज़ाइन करना है, कुछ इस तरीके से डिज़ाइन कर लेना है इसको और इस पर क्लिक करेंगे इस वाले पॉइंट पे, इसको थोड़ा ऐसे और इसको हम कुछ ऐसे यहाँ से डिज़ाइन कर लेंगे। तो अब जिस तरीके से इसको डिज़ाइन कर पाए उतना ही परफेक्ट होगा। तो यहाँ पे हमने इसको डिज़ाइन कर लिया और इसकी एक डुप्लीकेट निकाल लेते हैं और इसमें हम कलर जो है कलर फिल कर लेते हैं। यहाँ पे रेड रेड कलर फिल करना और इसकी जो आउटलाइन है नन कर देंगे। राइट क्लिक करेंगे इस क्रॉस के सिंबल पे, इसकी आउटलाइन हट जाएगी। इसको हमें यहाँ पे रखना है, थोड़ा इसका साइज अधिक है तो इसका साइज कम कर लेना है और इसको हमें कुछ इस तरीके से एडजस्ट करना है और इसकी जो थोड़ा हमको चौड़ाई है यहाँ से कम कर लेंगे कुछ ऐसे।
फिर इसको हम यहाँ पे रखने हैं, बिल्कुल हमें सेंटर में रखना है और इसको इस तरीके से दोनों को ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है। दोनों ऑब्जेक्ट को हम सेलेक्ट कर लेंगे, कीबोर्ड से सी बटन प्रेस करेंगे, ऊपर वाला ऑब्जेक्ट ऑटोमेटिक इसके सेंटर में आ जाएगा। फिर हम इस वाले ऑब्जेक्ट पे क्लिक किया, यहाँ पे जो लीफ है इस पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हमको लेना है शेप टूल। शेप टूल लेंगे, मिडिल वाले पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इस वाले पॉइंट को थोड़ा हमें कुछ ऐसे बढ़ाना है और इसको थोड़ा कुछ ऐसे और इसको थोड़ा कुछ यहाँ से हमको ऐसे बढ़ा लेना है और इसको हम कुछ ऐसे बढ़ाएंगे ऐसे। तो इस तरीके से आप अपने ऑब्जेक्ट को थोड़ा क्रिएटिव बनाइए ताकि जो हमारी candle design हो, कैंडल परफेक्ट बने। और यहाँ से शेप टूल लेना और इसको हम थोड़ा यहाँ से इसका साइज जो है इंक्रीज कर लेंगे, ऐसे साइज इंक्रीज कर लेंगे और फिर हम शेप टूल पे क्लिक करेंगे और इस वाले नोड पे क्लिक कर लेना है। थोड़ा यहाँ से कुछ हमको इसको ऐसे ही रखना है और यहाँ पे हमको एक नोड और बनाना है। तो नोड बनाने के लिए इस पे हम डबल क्लिक कर देंगे, ऑटोमेटिक हमारा नोड आ जाएगा, नोड यहाँ पे आ जाएगा। और अब हम इस वाले पॉइंट को यहाँ से थोड़ा ऐसे मूव करना है, कुछ इस तरीके से मूव कर लेंगे ऐसे। ये पॉइंट हमारा यहाँ से मूव हो जाएगा, इसको हमें एडजस्ट कर लेना अपने हिसाब से। पॉइंट हमारा मूव हो जाएगा। पिक टूल लेंगे, इसको हमने यहाँ पे डिजाइन कर लिया। अब इसमें हमको ऑरेंज कलर फिल करना है, यहाँ से हम ऑरेंज कलर फिल कर देंगे। फिर हम इसकी एक डुप्लीकेट निकालना है तो यहाँ पे जाएंगे और कीबोर्ड से शिफ्ट बटन दबा के रखेंगे, थोड़ा इसकी एक हम इस तरीके से डुप्लीकेट निकाल लेंगे और इसको यहाँ पे रख लेना है। इसमें हमको येलो कलर फिल कर लेना है। फिर हम इसकी एक और डुप्लीकेट निकाल लेंगे तो शिफ्ट बटन दबाएंगे कीबोर्ड की और हमको इस तरीके से अंदर की तरफ ड्रैग करना, माउस की राइट बटन क्लिक कर देंगे तो हमारा एक डिज़ाइन बन जाएगा। और इसमें हमको वाइट कलर फिल कर लेना है। अब जो ऑब्जेक्ट है थोड़ा इनको हम परफेक्ट यहाँ पे एडजस्ट कर लेते हैं कुछ इस तरीके से। यहाँ पे हम दोनों ऑब्जेक्ट को परफेक्ट रख लेंगे। फिर इस पर क्लिक करेंगे और इसकी तुम्हें एक और डुप्लीकेट नीचे की तरफ निकालना है तो राइट क्लिक किया, डुप्लीकेट निकल जाएगी और इसको हम यहाँ पे रख लेंगे। और इसमें हम एक कोई भी कलर फिल कर सकते हैं, जैसे हमने हल्का ब्लू कलर फिल कर दिया। तो इतना हमारा कंप्लीट हो गया। अब सभी ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करेंगे और इसकी जो आउटलाइन है, आउटलाइन यहाँ से हम रिमूव कर देंगे, आउटलाइन इसकी हट जाएगी। फिर हम व्हाइट वाले शेप को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे जो एक ड्रॉप शेडो टूल का ऑप्शन दिया इस पे पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इसी में एक ऑप्शन हमको मिलेगा ब्लेंड का। ब्लेंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो ये वाला पॉइंट दिखाई दे रहा है इस वाले पॉइंट को उठाएंगे और इसमें हमें कुछ येलो कलर में मिक्स कर देना है। इस तरीके से येलो कलर में हम इसको मिक्स कर देंगे। फिर हम ऑरेंज वाले कलर को सेलेक्ट करेंगे और हमको बिटमैप्स में आना है और यहाँ पे कन्वर्ट टू बिटमैप्स पे क्लिक करके और यहाँ से हमको ओके कर देना है।
फिर हम बिट मैप्स में आएंगे, ब्लर में आएंगे और यहाँ पे गॉसियन ब्लर का ऑप्शन दिया है, गॉसियन ब्लर पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम अपने ऑब्जेक्ट को जितना ब्लर करना चाहें उतना ब्लर कर सकते हैं। तो हमें अपने हिसाब से कुछ इतना हमें ऑब्जेक्ट को ब्लर कर लेना है। यहाँ से हम अपने ऑब्जेक्ट को इतना ब्लर करेंगे और यहाँ से कर देंगे ओके। ओके किया, पूरे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है, कंट्रोल जी कर देंगे, ग्रुप हो जाएगा। तो इस तरीके से हम अपने ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करना है और कंट्रोल जी से ग्रुप कर देंगे, हमारा ऑब्जेक्ट पूरा ग्रुप हो जाएगा। ग्रुप हम इसलिए करते हैं कि ताकि जो हमारा ऑब्जेक्ट है ये ऊपर नीचे कुछ अपने आप इधर उधर हिले ना। ग्रुप हो गया। अब हम इसका साइज जो है साइज थोड़ा छोटा कर लेंगे, कुछ ऐसे साइज हम इसका छोटा कर लेंगे अपने हिसाब से और इसको उठा के हमें यहाँ पे रखना है। यहाँ पे फिट करेंगे, थोड़ा साइज इसका हम और छोटा कर लेते हैं हल्का, कुछ ऐसे साइज छोटा हो जाएगा और इसको हम यहाँ पे रख लेंगे। तो हमारी जो कैंडल है, कैंडल अभी रेडी हो गई। अब हम इसको करेंगे सेलेक्ट। इस पूरे ऑब्जेक्ट को हमें सेलेक्ट कर लेना है। ऐसे सेलेक्ट किया, कंट्रोल जी कर देंगे, ग्रुप हो जाएगा। थोड़ा साइज छोटा करेंगे और पूरे ऑब्जेक्ट को ऐसे सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ से हम ग्रुप कर लेंगे, यहाँ से कर सकते हैं या फिर इसकी शॉर्टकट कंट्रोल जी होती है, वहाँ से भी हम अपने ऑब्जेक्ट को ग्रुप कर सकते हैं। अब हम इधर से उधर लेके जाएंगे, ऑब्जेक्ट एक ही में हमारा मिक्स हो जाएगा। फिर शिफ्ट या फोर प्रेस करेंगे, पेज हमारा ऑटोमेटिक बिल्कुल बराबर यहाँ पे आ जाएगा। अब इसके नीचे का बैकग्राउंड चेंज करना है तो यहाँ पर रेक्टेंगल टूल जो है, रेक्टेंगल पे हमको डबल क्लिक कर देंगे और यहाँ पे इसके नीचे बैकग्राउंड आ जाएगा और यहाँ से हम पेज का साइज जो भी रखना चाहें ऑटोमेटिक यहाँ से कुछ इस तरीके से हम बढ़ा सकते हैं। फिर यहाँ से पिक टूल लेंगे और बैकग्राउंड का कलर हम जो भी रखना चाहें, जैसे ब्लू कलर कर देंगे, बैकग्राउंड ब्लू कलर में हो जाएगा। ब्लैक कलर करेंगे तो ब्लैक कलर हो जाएगा। तो आपको जो भी कलर यहाँ पे परफेक्ट लगे उस कलर को लीजिए। अब हम कैंडल की डुप्लीकेट निकालना चाहते हैं, अब हम कैंडल की डुप्लीकेट निकालना चाहते हैं तो कैंडल पे क्लिक करेंगे और इसकी हम ऑटोमेटिक इस तरीके से डुप्लीकेट निकाल सकते हैं। जितनी डुप्लीकेट निकालना चाहे उतनी डुप्लीकेट यहाँ से हम बहुत ही आसानी से अपने कैंडल की डुप्लीकेट निकाल सकते हैं, कुछ इस तरीके से। यहाँ पर हमारी कैंडल जो है कैंडल रेडी हो गई है। तो इस तरीके से अगर हमें कोई भी candle design करनी हो बहुत ही आसानी से कैंडल हम डिजाइन कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने कैंडल बनाना सीखा कि coreldraw में कैंडल कैसे डिजाइन करते हैं और इसको हमने बिल्कुल बेसिक से कवर कर लिया है एक एक पॉइंट को। अगर आप लोगों को फिर भी कोई कंफ्यूजन रह गई हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, अगले वीडियो में हम आपके डाउट दूर कर देंगे। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नेक्स्ट वीडियो में हम सीखेंगे थ्री डी लोगो डिजाइन करना। अगर हम coreldraw में थ्री डी लोगो डिजाइन करना चाहते हैं तो कैसे डिजाइन करेंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for this watching video.